Hey guys, welcome to gadgets life. ये वीडियो होने वाला है Samsung Galaxy S20 Plus का एक अनबायस्ड रिव्यू। ये फ़ोन रिलीज़ हुआ था 2020 मार्च में, मतलब पिछले साल। सो क्या ये फ़ोन आप लोगों को अब लेना चाहिए, क्योंकि इसका जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा कम हो चुका है। एंड आपको राज की बात बताऊं तो इस फ़ोन में जो कैमरा लेंसेज हैं एंड जो डिस्प्ले है वो कहीं ना कहीं जो इसका जो कैमरा के लेंसेज हैं वो हमारे S21 Plus वाले ही सेम हैं, कोई भी डिफरेंस नहीं है, जो कि हमारा 80,000 से अबव कॉस्ट करता है। एंड जो इसका जो डिस्प्ले है कहीं ना कहीं S21 Plus से सुपीरियर है। कैसे, वो आपको बताऊँगा। सो ये वीडियो होने वाला है S20 Plus का एक अनबाइस्ड रिव्यू, मतलब जो इस फ़ोन के पॉजिटिव्स हैं एंड नेगेटिव्स हैं आप लोगों को खुलकर बताने वाला हूँ। मैं इस फ़ोन की कोई साइड नहीं लेने वाला हूँ कि इसमें आपको ये चीज़ नहीं मिलेगी, क्यों ये फ़ोन अच्छा नहीं है, क्यों ये फ़ोन अच्छा है। इसके जो रिव्यू है पूरा अच्छे तरीके से अनबाइस्ड रहने वाला है। सो गाइज़ स्टे ट्यून्ड, आपको इस वीडियो में सब कुछ इस फ़ोन के बारे में जानने को मिलेगा कि आपको ये फ़ोन परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि फ्लिपकार्ट पे ये फ़ोन अराउंड कुछ टाइम पहले 45,000 का नया हो गया था, जो कि काफ़ी ज़्यादा कम है एज़ कम्पेयर अगर हम करें। OnePlus 8 Pro भी शायद इससे महंगा है आज की डेट में। सो सबसे पहले हम इस फ़ोन की बात करते हैं डिज़ाइन एंड डिस्प्ले क्वालिटी की। तो डिज़ाइन में ये फ़ोन काफ़ी सॉलिड है। इस फ़ोन का वेट है काफ़ी कम है, अराउंड 186 ग्राम्स है वेट, तो काफ़ी इजी है कैरी करने के लिए एंड काफ़ी लाइट वेट फील होता है। बैक में आपको गोरिल्ला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन मिलती है एंड फ्रंट में भी गोरिल्ला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन मिलती है। तो ये फ़ोन काफ़ी सॉलिड है, काफ़ी ज़्यादा मतलब कि रिजिड है, ऐसा नहीं है कि आपको ईजिली कोई मतलब फ्रेजाइल डिज़ाइन नहीं मिलेगा। अच्छा स्ट्रॉन्ग फील देता है ये फ़ोन, सॉलिड है एंड काफ़ी स्लिम है। तो डिज़ाइन के मामले में मुझे ये फ़ोन काफ़ी अच्छा लगा है, लाइट वेट फ़ोन है। बात करते हैं डिस्प्ले की, तो इसमें आपको 6.7 इंचज़ की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, जो कि 1200 निट्स तक जा सकती है, जिसकी इसकी ब्राइटनेस है। तो इसकी जो मैंने आपको डिस्प्ले बताई वो S21 Plus से सुपीरियर क्यों है, क्योंकि इसमें जो डिस्प्ले मिलता है वो क्वाड HD panel है। हालांकि आप उसको 120 हर्ट्ज़ के साथ यूज़ नहीं कर सकते, बट क्वाड HD 60 hertz के साथ होना एक अच्छा ऑप्शन है as compare to S21 Plus, जिसमें आपको क्वाड HD display ही नहीं मिलता है, मतलब फुल HD plus 120 hertz. तो इसमें आपको फुल HD plus 120 hertz and या फिर क्वाड HD 60 hertz, दो ऑप्शन मिलते हैं। तो जो ये ऑप्शन है काफ़ी अच्छा है। बाकी बात करते हैं डिस्प्ले की ब्राइटनेस की, कलर्स की, सेचुरेशन की। तो आप लोग जानते ही हैं कि जो स्मार्टफोन्स में नंबर 1 मैन्युफैक्चरर LG और सैमसंग ये डिस्प्लेज़ में तो कोई डाउट ही नहीं है। बाकी बात करते हैं रिफ्रेश रेट की, तो आपको इसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। इस वीडियो में मैं बहुत ज़्यादा स्पेसिफिकेशंस की बात नहीं करने वाला, क्योंकि हम सबको पता ही है कि इस फ़ोन की क्या स्पेक्स हैं, अराउंड एक साल हो चुका है। बात करेंगे प्रैक्टिकल यूज़ की। तो अब चलते हैं कैमरा की तरफ। तो कैमरा इस फ़ोन का काफ़ी ज़्यादा मुझे इंप्रेसिव लगा एंड इसके पहले मैं OnePlus 7 Pro use करता था, तो उससे काफ़ी मार्जिनली बेटर कैमरा है इस फ़ोन के। ये टेलीफोटो लेंस है और उसके बाद ये अल्ट्रा वाइड लेंस है।
तो इसके जो शॉट्स हैं काफ़ी अच्छे आते हैं, डायनेमिक रेंज अच्छी है। ये इसका लाइव फोकस मोड है। तो अब हम बात करते हैं इसकी फ्रंट कैमरे की। ये इसका फ्रंट फेसिंग कैमरा है। मैंने अपना कुछ शॉट लिया था इंडोर में, काफ़ी अच्छी है डिटेलिंग। ये शॉट आप देखिए पोर्ट्रेट है, काफ़ी अच्छी इसकी डिटेलिंग आई है। अब हम बात करते हैं आउटडोर शॉट की। तो ये एक आउटडोर शॉट है, काफ़ी अच्छी डिटेलिंग इसमें भी देखने को मिली है। अब ये है इसका 10x zoom, तो ये काफ़ी अच्छा है, मतलब कि क्लैरिटी मेंटेन करके रखता है। ये है कुछ पोर्ट्रेट शॉट जो कि काफ़ी अच्छे इंप्रेसिव लगते हैं। एज डिटेक्शन काफ़ी अच्छा है एंड क्लैरिटी काफ़ी अच्छी है, शार्पनेस भी मेंटेन होती है। अब बात करते हैं जूम की। तो ये है इस फ़ोन का 10x zoom, जो कि मैंने नियर बाय वहीं उस एरिया से लिया था। ये है इसका 30x zoom. तो 30x zoom इतना भी बुरा नहीं है। अब बात करते हैं रियल जूम की, किस तरीके से काम करता है। तो देखिए ये है इसका, जो मैं इसको जूम कर रहा हूँ, सामने वाली बिल्डिंग है। तो 10x तक तो कोई भी मतलब जो हमारी इमेज क्वालिटी रिटेन रहती है। बाकी अब चलते हैं, देखिए 20x, अब ये 30x हो गया है। तो एक्चुअली में जब हम इस पिक को क्लिक कर लेंगे तो क्लिक करने के बाद इसकी जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी इम्प्रूव हो जाती है थ्रू सॉफ्टवेयर। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। जैसे कि 10x का फ़ोटो है अभी जो दिख रहा है वो उससे इम्प्रूव होकर ही दिखेगा। मतलब कि ये आप देखिए, ये 30x zoom का फ़ोटो है, ये हमारा 10x zoom का फ़ोटो है। तो इस तरीके से जो इसका जूम है वो काफ़ी अच्छा है। मतलब मैं तो कहूँगा प्रैक्टिकली 30x इतना कोई यूज़फुल नहीं है। ये नॉर्मल फ़ोटो है। उसके बाद हम चलते हैं आगे तो देखेंगे कि हमारा ये हमारा 3x zoom है, ये हमारा 3x zoom है। उसके बाद हम देखते हैं ये 10x zoom है। तो देखिए क्वालिटी काफ़ी मेंटेन्ड है 10x तक तो। बाकी अब बात करते हैं 30x की, तो I think ठीक है, इतना भी यूज़फुल नहीं है। बात करते हैं नाइट मोड की। तो ये मुझे इस फ़ोन का काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगा है। ये नॉर्मल फ़ोटो है, इसके बाद नाइट मोड अप्लाई करा, देखिए ऐसा लगता है कोई अलग से कोई लाइट ही ऐड कर दी है एंड डिटेल काफ़ी मेंटेन होती है। ये मैंने इंडोर एक शॉट लिया था रूम में ही, तो आप देख सकते हैं ये नॉर्मल पिक है, उसके बाद ये नाइट मोड है। तो डिटेलिंग देखिए काफ़ी अच्छी मेंटेन होती है, जो कि काफ़ी काबिल तारीफ़ है। ये इसका फ्रंट फेसिंग कैमरा है, इसमें भी आपको नाइट मोड देखने को मिलता है। ये देखिए कितना ज़्यादा अच्छा है, इसमें कोई फ्रंट फ्लैश यूज़ नहीं करी गई है, ये नाइट मोड है। बाकी बात करते हैं और कुछ शॉट्स की, तो देखिए ये भी इसका एक नाइट मोड का शॉट है, काफ़ी अच्छी है। अब बात करते हैं इसके स्पीकर्स की। तो स्पीकर्स मुझे इस फ़ोन के सच में बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लगे हैं। पहले आप इसका साउंड सुनिए, उसके बाद हम इसके स्पीकर्स की फर्दर बात करते हैं कि कैसे इसके स्पीकर्स हैं।
And all that runs through my flesh is a spirit of trouble. Under moonlit sky, I'm desperate to feel more alive. Dreams that keep me wide awake. Call me up out of the
तो जैसे कि आपने इसकी आवाज़ सुन ली होगी, इसके स्पीकर्स काफ़ी ज़्यादा लाउड हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छी इसकी क्वालिटी है। बात करें फ्रंट फेसिंग स्पीकर की, जो हमारा ईयर पीस है, तो उसकी कॉल क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर मैं कंपेयर करूं अदर फ़ोन से तो सच में काफ़ी लाउड आवाज़ आती है एंड काफ़ी क्लियर आवाज़ आती है। तो इसकी ईयर पीस की आवाज़ है एंड जो आपको म्यूज़िक सुनेंगे, आप कोई भी गेम वगैरह खेलेंगे तो उसका बहुत ही इमर्सिव एक्सपीरियंस मिलने वाला है, क्योंकि डिस्प्ले प्लस साउंड मतलब मल्टीमीडिया में ये फ़ोन किंग है। I think बहुत अच्छा है इस बजट में। अब चलते हैं आगे गेमिंग की तरफ। तो गेमिंग की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। तो गेमिंग में ये फ़ोन ठीक परफॉर्म करता है, मतलब इसका जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है वो इसका डिस्प्ले एंड जो इसका रिफ्रेश रेट है वो 120 हर्ट्ज़ का है, वो भी इसका एक प्लस पॉइंट है। प्लस साउंड तो इसका इतना अमेजिंग, ऐसा लगता है कोई ब्लूटूथ स्पीकर चल रहा है एंड आपको बहुत ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है इन the gaming. But एक चीज़ है वो ये है कि जब आप इसमें बहुत देर तक गेमिंग करेंगे या कुछ करेंगे तो ये फ़ोन हीट होने लगता है। ये मुझे बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम लगी है एंड इस फ़ोन को परचेज़ करने से पहले मुझे काफ़ी रिव्यूज़ मैंने देखे थे, मुझे लगा कि मार्जिनली मतलब थोड़ा बहुत ये फ़ोन हीट होता होगा, ऐसा हर कोई फ़ोन हीट हो जाता है। बट गेम खेलते समय इसमें आप देख सकते हैं स्टटरिंग आने लग जाती है, जैसे कि आप इस गेम में देख रहे होंगे, ये देखिए लैग्स आने लग जाते हैं। तो ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग लगा एंड फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाता है, मतलब कि फ्रेम ड्रॉप्स आते हैं, then battery ज़्यादा गंदी तरह गिरने लग जाती है एंड इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी गिर जाती है। तो ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है। गेमिंग इस फ़ोन की काफ़ी अच्छी है, स्पीकर्स बहुत अच्छे हैं, डिस्प्ले बहुत अच्छा है, रिफ्रेश रेट अच्छा है, बट आप उसको यूज़ ही नहीं कर सकते अच्छे तरीके से क्योंकि प्रोसेसर इतना अच्छा नहीं है। exynos 990 इसकी काफ़ी बुराइयाँ हुई हैं प्रोसेसर की, I know. But अगर हम कहें कि आप अगर बहुत ज़्यादा गेमिंग नहीं करते हैं एंड आपको नॉर्मली फ़ोन यूज़ करना है like videos, WhatsApp, Facebook, social media etcetera के लिए, तो आप ये फ़ोन कंसिडर कर सकते हैं। I think इतना ज़्यादा इशू नहीं होगा आप लोगों के लिए। बट मेरे लिए तो ये एक बहुत बड़ा मेजर कंसर्न है क्योंकि मैंने जब इस फ़ोन का कैमरा भी यूज़ करा सनलाइट में तो इसने अपने आप ही अपनी जो ब्राइटनेस है वो ड्रॉप कर दी एंड फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हीट होने लगा even in the 5 to 10 minutes ही। तो आप लॉन्ग रन में इस फ़ोन पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट नहीं कर सकते इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस। जहाँ पे भी बात आएगी CPU की यूजेज की, जहाँ बात आएगी इस फ़ोन की परफॉर्मेंस निकलवाने की, तो वहाँ ये फ़ोन इतना ज़्यादा कामयाब नहीं लगा। तो अब बात करते हैं ओवरऑल वर्डिक्ट की, तो क्या आपको ये फ़ोन परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए।
तो देखिए मैंने जो एक्सपीरियंस करा है वो ये है कि इस फ़ोन के पॉजिटिव्स भी हैं एंड नेगेटिव भी हैं। पॉजिटिव्स हैं कि ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, इस फ़ोन में आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, मतलब ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा फास्ट है क्योंकि इसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, प्लस जो इसका exynos 990 चिपसेट है वो काफ़ी अच्छा है, उसका AnTuTu score, Geekbench score भी अच्छा है एंड ये प्रोसेसर फास्ट है। बट बात करते हैं जब एफिशिएंसी की, बात करते हैं जब परफॉर्मेंस की एंड बात करते हैं जब हमारी जो लॉन्ग रन में हमको परफॉर्मेंस चाहिए, तो वो ये फ़ोन इतने अच्छे से प्रोवाइड नहीं कर सकता है। क्योंकि जब आप गेमिंग करते हैं, जब आप कैमरा ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, कुछ भी ऐसे कोई चीज़ करेंगे, तो ये फ़ोन हीट होने लगता है एंड हीट सबसे बड़ा ड्रॉबैक होता है हमारे फ़ोन्स का। तो मेरे हिसाब से आपको ये फ़ोन कंसिडर आज की डेट में नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा है कि देखिए आपको मल्टीमीडिया अच्छा मिल रहा है, स्पीकर्स बहुत ज़्यादा अमेजिंग है एंड डिस्प्ले बहुत ज़्यादा अच्छा है, बट आपको फ़ोन अगर हीट होगा, अगर आप गेमिंग करेंगे, आप कैमरा ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, अगर फ़ोन हीट होने लग जाएगा तो फिर उसका I think इतना कोई वर्थ नहीं है, क्योंकि आज की डेट में इसका प्राइस 55,000 हो चुका है एंड आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। iPhone 11 भी आता है जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टेबल डिवाइस है एंड उसके साथ हमारा OnePlus 8 Pro भी आ जाता है एंड जो हमारा S21 series है वो भी आ चुकी है, जिसमें बता रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स कर दी गई हैं। तो आप थोड़ा सा पैसा डाल के S21 भी कंसिडर कर सकते हैं, देख सकते हैं। बाकी बता रहे हैं कि S20 FE भी आ रहा है, तो आप इन सब चीज़ों को देख कर चल सकते हैं। अगर आपको ये फ़ोन सेकेंड हैंड में मिल रहा है काफ़ी सस्ता, लाइक 30 या 35 हज़ार के बीच बीच, तो आप इस फ़ोन को लेने का सोच सकते हैं अगर आपका कोई यूज़ इतना ज़्यादा हार्ड कोर नहीं है। रिमेंबर गाइज, अगर आपका हार्ड कोर यूज़ है, अगर आप गेमिंग, कैमरा इन सब के लिए फ़ोन लेना चाहते हैं तो मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा ये फ़ोन। बाकी ये फ़ोन बहुत सुंदर है देखने में, ब्यूटीफुल फ़ोन है, इसके जो बेजल्स हैं कम है, डिस्प्ले बहुत ज़्यादा अमेजिंग है एंड साउंड अच्छा है, मल्टीमीडिया बहुत अच्छा है, इन सब चीज़ों के लिए फ़ोन काफ़ी अच्छा है। बात करें बैटरी बैकअप की, वो भी डिसेंट है। अगर आप 120 हर्ट्ज़ पे यूज़ करते हैं तो दिन में अगर आप बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे तो शायद 2 बार चार्ज करना पड़ जाए, वरना एक दिन ईजिली काट जाएगा। एंड 60 हर्ट्ज़ में तो इसका बहुत ज़्यादा अमेजिंग बैटरी बैकअप है। तो आपको ये कंसिडर करना पड़ेगा अपने अकॉर्डिंग। अगर आप हार्ड कोर यूज़र हैं तो बिल्कुल बाय ना करें। अगर आपको ये फ़ोन सस्ता मिलता है, लाइक 30-32 हज़ार का मिलता है एंड सेकेंड हैंड मार्केट में, तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। ऐसा यूज़ करके आप एक्सपीरियंस करें एंड नॉर्मल यूज़ के लिए आप इस फ़ोन को ले सकते हैं, बट गेमिंग के लिए नहीं। सो गाइज़, यही थी इसकी कंप्लीट रिव्यू। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। कोई कमेंट्स है तो आप नीचे कमेंट डाउन करना एंड वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care.